नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सक्सेस के इंटरव्यू में। साथियों, आज के इस वीडियो में पूरी तरीके से हम लोग बातचीत करने वाले बिहार स्पेशल पर। बिहार स्पेशल के साथ साथ हमने आज के इस वीडियो में कुछ जो है आपको Economics के प्रश्नों को फेंटने का कार्य किया है। क्योंकि प्रधानाध्यापक के जो एग्जाम है वो बहुत जल्द होने वाले हैं, यानी 31 मई को होने वाला है। तो प्रधानाध्यापक के एग्जाम को देखते हुए आज हमने कुछ Economics के प्रश्न को जो है इसमें मतलब शामिल करने का प्रयास किया है। चलिए साथियों, वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अधिक से अधिक मित्रों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बता दूँ कि जो आपका प्रधान अध्यापक और प्रधान शिक्षक का क्लास चल रहा है उसका लास्ट बैच 4 मई को स्टार्ट होने वाला है। 4 मई को स्टार्ट होने वाला है। आप लोग यदि सिर्फ यानी समझ लीजिए कि अंतिम बैच है ये, ठीक है, 4 मई को अंतिम बैच स्टार्ट होने वाले हैं, जिसका समय आपको शाम में लगभग 7 से 10 रहने वाला है, ठीक है, 7 से 10 रहने वाला 3 घंटों की क्लास होगी। पूरी तरीके से आपका प्रधान शिक्षक प्रधानाध्यापक का जिस चीज़ का भी आप तैयारी करना चाह रहे हैं पूरे मटेरियल के साथ आपको जो है मॉर्निंग में देखिए क्या प्रोसेस है, ध्यान से समझ लीजिएगा। मॉर्निंग में आपको 6 से 7 बजे तक आपको मटेरियल प्रोवाइड कराया जाता है, ठीक है। शाम में आपको 6 से 9 अभी क्लास चल रहा है, दूसरा बैच जो होगा वो 7 से 10 का बैच होगा, ठीक है। तो यानी दो बैचेज अभी मतलब चलेंगे। पहले बैच पूरी तरीके से फुल हो चुका है, दूसरे बैच के लिए रजिस्ट्रेशन जारी है। तो आपको 4 तारीख तक आपका रजिस्ट्रेशन होगा, 4 तारीख के बाद आपका दूसरा बैच पूरी तरीके से क्लोज कर दी जाएगी। और तीसरा देखिए 7 से 10 क्लास चलता है, क्लास के बाद आपको यानी ये अभी 6 से 9 जैसे चल रहा है तो 9 बजे आपको ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू के रूप में प्रश्न भेज दिया जाता है, ठीक है। अगर 10 तक चलेगा तो 10 बजे आपको एमसीक्यू के रूप में प्रश्न चला जाएगा, उसके बाद आपको उसका आंसर शीट भी चला जाया करेगा। तो आप लोग पहले उसको बनाएंगे, बनाने के बाद आपको जो, जो सीमित समय रहेगा 30 मिनट, 35 मिनट, 40 मिनट, उसके बाद आपको उसका आंसर भी चला जाएगा। तो ये प्रोसेस है, आपको 4500 प्रश्नों का एक जबरदस्त टेस्ट सीरीज में भाग लेने का अवसर प्राप्त होगा और मात्र एक छोटे से रकम सहयोग राशि उसको समझ लीजिए, उसके माध्यम से आपको जो है पूरी तरीके से ये सारी सुविधाएं उपलब्ध हो जाएगी। तो आप लोग यदि नंबर चाहते हैं तो आप दो नंबर आपको उपलब्ध कराया जा रहा है, eight nine six nine zero nine four one zero three, इस नंबर पर या तो व्हाट्सअप कर लीजिए, मैसेज के माध्यम से आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, या दूसरा आपका नंबर दे देते हैं अस्सी इक्यावन, उसके बाद आपका हो गया थ्री सिक्स थ्री नाइन, उसके बाद सिक्स सेवन, ठीक है। इस दो नंबर, ये दोनों नंबर आपके पास उपलब्ध हो गए। दोनों नंबर में से किसी पर आप जो है सो व्हाट्सएप के जरिए मैसेज करके सारी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न से। आज का पहला प्रश्न है, एकदम देखिए धांसू प्रश्न सब लाए हैं, मात्र 40 से 45 प्रश्न होंगे, लगभग 50 प्रश्न का हमने सेट किया था लेकिन कुछ कम है इसमें, ठीक है। देख लीजिए कितने प्रश्न है, सो आगे हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। चलिए पहले प्रश्न को देखेंगे। पहला प्रश्न हमारा क्या कहता है, राज्य के, राज्य के स्वतंत्रता सेनानियों के पोता पोती नाती नातिन को राज्य सरकार की सेवाओं में नियुक्ति में कितना प्रतिशत आरक्षण दिया गया है। बिल्कुल एकदम देखिए एकदम बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है। 2% आरक्षण दिए गए हैं, 2%, ये बिहार सरकार की बात कर रहे हैं, मात्र 2% यहां पर आरक्षण दिया गया है। अगला देखिए दो दूसरा नंबर प्रश्न है, बिहार में कृषि डेयरी, डेयरी विकास केंद्र जो है कहां स्थापित किया गया है। ये देखिए इसको आप बिहार स्पेशल भी कह सकते हैं, आप इसको ये भी कह सकते हैं कि Economics बेस्ड प्रश्न भी कह सकते हैं। चूँकि यहाँ पर देख सकते हैं कि ये क्या है, प्रश्न आपका है कृषि एवं कृषि एवं डेयरी से संबंधित। यहाँ पर ये आपका आंसर हो जाएगा मोतिहारी। बिहार में कृषि एवं डेयरी विकास केंद्र कहाँ स्थापित की गई है? तो मोतिहारी में की गई है। अगला क्वेश्चन नंबर देखिए थ्री है कि भारत में एक संविधान संशोधन, जो भारत देश में पूरे कंट्री की बात हो रही है, जो एक संविधान संशोधन हुआ है वो 2016 में हुआ, जो कि 8 सितंबर 2016 को खास करके राष्ट्रपति जी का वहाँ पर हस्ताक्षर हो गया। वो किस चीज़ पर हुआ था? तो ये देख लीजिए आपके सामने है जीएसटी गुड्स जो है सर्विस टैक्स होता है। जीएसटी अभी देख रहे हैं सब कुछ पर लागू हो गया है, अब तेल डीजल पर ही खाली बचा हुआ है और भी कुछ चीज़ें हैं जिस पर बचा हुआ है। तो देख लीजिए आगे जो है सो अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है, ध्यान ये रखना है कि एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन हुआ था जिसमें जीएसटी पर 2016 में ही राष्ट्रपति जी का मोहर लग गया है। अगला देखिए, आधुनिक चालक शिक्षा प्रशिक्षण सह शोध संस्थान कहाँ पर स्थापित की गई है? या देखिए आधुनिक चालक जितने भी पुलिस फोर्स या चालक की जो आ, मतलब आ, समझ लीजिए बहाली होती है, उसमें आपका जो प्रशिक्षण होता है वो कहाँ पर होता है? तो औरंगाबाद में होता है। कहाँ पर होता है? औरंगाबाद में। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन लेकर के आए हैं। वीडियो को थोड़ा सा लाइक करिए, फटाफट आप लोग लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिए। मध्य बिहार मद्य निषेध और उत्पाद अधिनियम 2016 कब लागू किया गया था? देखिए बिहार मद्य निषेध की अगर बात कर ले, उत्पाद अधिनियम 2016 कब लागू किया गया था? ये 2 अक्टूबर 2016 में ही लगाया गया था, ठीक है, 2 अक्टूबर। अब ये कहिएगा क्यों? चूंकि देखते हैं हमेशा शराब पर, शराब पर जो है सो पूरी तरीके से माहौल हमेशा गर्म रहता है और ये यहाँ से प्रश्न आपको पूछे जाने की संभावनाएं बन जाती है, इसलिए ये 2016 का प्रश्न हमने उठाया है, ठीक है। चलिए, ऑनलाइन पेमेंट प्रोत्साहित करने के लिए जो स्टॉप जो स्टाम्प ड्यूटी में कितने प्रतिशत को छूट दी गई है? जो ऑनलाइन यदि पेमेंट करते हैं, ऑनलाइन सब कुछ अगर कार्य करते हैं तो जो स्टाम्प ड्यूटी है, जो टैक्स है, वहाँ पर एक प्रतिशत की छूट दी गई है, ठीक है, एक प्रतिशत की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्य के प्रतिष्ठित एवं सर्वाधिक करदाता व्यवसायी को सम्मानित करने के लिए जो है किस योजना की शुरुआत की गई है? तो देखिए भामाशाह सम्मान योजना कौन सा है? भामाशाह सम्मान योजना के तहत जो है राज्य के करदाता व्यवसायी जितने भी टैक्स देने वाले बिजनेसमैन हैं उनको सम्मान के लिए यह जो है सो शुरुआत की गई है। अगले प्रश्न को देखेंगे, एशियाई विकास bank, Asian development bank ADB जिसको कहते हैं, की स्थापना कब हुई थी? एडीबी बैंक है, एडीबी जो है एशियन डेवलपमेंट बैंक एसबीआई के जैसे ही है, पूरी तरीके से एसबीआई का ही समझ लीजिए एक तरह से ब्रांच है और उसमें पूरी तरीके से सारी सुविधाएं आपको एकदम बेहतरीन ढंग से उपलब्ध कराई जाती है। इसकी स्थापना की बात कर ले दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी, दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ में। अगले प्रश्न बढ़ेंगे। अगला प्रश्न कहता है कि अगस्त 2021 तक खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों की संख्या कितनी है? अगर बिहार की बात कर लें जो उद्योगों की संख्या कुल जो है आपका 413 उद्योग है, जैसे मधुमक्खी पालन, जो दुग्ध उत्पादन से संबंधित डेयरी वगैरह है, इन सभी 413 को लाइसेंस दिया जा चुका है। देखिए अगला, जूट पार्क की स्थापना बिहार में कहाँ की गई है? जूट पार्क की स्थापना की अगर बात कर लें तो पूर्णिया में की गई है। जूट पार्क कहाँ पर है? पूर्णिया। जूट पार्क कहाँ पर है? पूर्णिया, ध्यान रखिएगा। औद्योगिक निवेश प्रोत्साहन नीति 2021-22 में आर्थिक विकास दर कितने प्रतिशत निर्धारित की गई है? 21-22 की बात कर रहे हैं, जो आर्थिक विकास दर है जीडीपी में, यानी उसमें आपका जो है पंद्रह दशमलव चार प्रतिशत का जो है सो अनुमान लगाया गया है, ठीक है, अनुमान लगाया गया है। अगला देखिए, फिल्म सिटी का निर्माण कहाँ पर प्रस्तावित है? फिल्म सिटी बिहार में बन रही है, वो कहाँ पर बन रही है? तो राजगीर में बन रही है। कहाँ पर बन रही है? राजगीर में, देख लीजिए। आगे देखिए, अगला प्रश्न है, विश्व बैंक, विश्व बैंक की जो किस संस्था को उदार ऋण प्रदान करने वाली खिड़की कहा जाता है? उदार ऋण प्रदान करने वाली खिड़की किसको कहा जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ को। किसको? अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ को। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। देखिए, भारत में वित्त आयोग का गठन, वित्त आयोग के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? चूंकि वित्तीय मामला है, वित्तीय मामला का गठन का जो है संविधान आपका 280, अनुच्छेद 280 में है। किसमें? अनुच्छेद 280 में है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न देखिए, भारत की पहली मानव रिपोर्ट जो एच डी आर है, चूंकि वन लाइनर है इसलिए हम फटाफट प्रयास करते हैं आप लोगों को अधिक से अधिक प्रश्न, प्रश्नों को जो है करा पाए। देखिए, भारत की पहली मानव विकास रिपोर्ट जो है एच डी आर अर्थात ह्यूमन डेवलपमेंट रिसोर्स होता है, ह्यूमन डेवलपमेंट रिकॉर्ड, रिपोर्ट भी आप कह सकते हैं। कब जारी की गई थी? पहली बार अप्रैल 2002 में की गई थी। पहली बार कब? अप्रैल 2002 में। आप लोग एक प्रश्न का जवाब दीजिए हमें कमेंट में कि आर टी ई एक्ट कब लागू हुआ था? आर टी ई एक्ट कब लागू हुआ था, ये हमें कमेंट में दीजिए, ठीक है, जवाब दीजिए आप लोग। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारत में राष्ट्रीय आय समंजकों का आकलन किसके द्वारा किया जाता है? तो राष्ट्रीय आय की जहां तक बात होती है वो सी एस ओ के द्वारा किया जाता है। सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन होता है सी एस ओ का full form, central statistical organisation. ये आपको राष्ट्रीय आय का आकलन करता है, ध्यान रखिएगा। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन राष्ट्रीय आय का जो है क्या करता है, पूरी तरीके से आकलन करता है। देखिए, द्वीप विकास प्राधिकरण जिसको आइलैंड डेवलपमेंट अथॉरिटी कहते हैं, द्वीप विकास प्राधिकरण आइलैंड डेवलपमेंट अथॉरिटी, ये इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो प्रधानमंत्री होते हैं। इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री। देखिए, बैंक नोट प्रेस कहाँ स्थित है? बैंक का जो नोट प्रेस है, बैंक जो, अ, जो नोट, अ, प्रेस से निकलता है वो कहाँ है? तो देवास में है। देवास कहाँ पर है? तो ये आपको एमपी में है, मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। देखिए, पॉलिटिक्स ऑफ चरखा नामक पुस्तक किसने लिखी थी? Politics of charkha, politics of charkha जेबी कृपलानी के द्वारा लिखा गया, जेबी कृपलानी के द्वारा लिखा गया पॉलिटिक्स ऑफ चरखा। साथियों, आप लोग प्रधान शिक्षक प्रधानाध्यापक की यदि तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल आप लोग जो हमारा पेड कोर्स चल रहा है उसमें ज्वाइन करिए। तीन तीन घंटे का जो लाइव क्लास होता है, लाइव क्लास करिए। लाइव क्लास करने के बाद आप पूरी तरीके से समझ जाएंगे आपकी तैयारी तीस दिनों में कैसे हो जाएगी, हो सकती है। उसकी पूरी रणनीतियों के साथ आपको तीन घंटे लाइव क्लास दिए जाते हैं। पूरा आपको एक बेहतरीन मटेरियल उपलब्ध कराया जाता है। आप लोग यदि किसी भी बात कर लें, अगर बुक की, आप यूनिक प्रकाशन, स्पार्क प्रकाशन आदि सभी प्रकाशन को यदि गौर करेंगे, देखेंगे, जितने भी प्रकाशन हैं, छोड़िए नाम आ, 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 उसको छोड़ दीजिए, आप गौर कीजिएगा तो उसमें देखिएगा सिलेबस से इतर बहुत सारे प्रश्न दिए गए हैं, पूरी तरीके से सिलेबस को कवर नहीं किया गया है। इसलिए आप लोग सिलेबस से जुड़े हुए चीज़ों को सिर्फ पढ़िए जो आपको एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकता है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं अगले प्रश्न को। भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? जो प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड है उसकी स्थापना 1988 में हुई थी, उन्नीस सौ अट्ठासी में। अगला देखिए बहुत ही जो है मजेदार प्रश्न है कि कपाट यानी काउंसिल ऑफ काउंसिल फॉर जो जो एडवांसमेंट है, ठीक है, council for advancement of people action and rural technology, जिसको कपाट कहते हैं, C A P A R T, इसका मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ये आपका नई दिल्ली में है। कपाट का मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। बिहार में, बिहार में कृषि एवं डेयरी विकास केंद्र स्थापना कहाँ पर किया गया है, कहाँ पर करने का निर्णय लिया गया है? तो मोतिहारी में, मोतिहारी में कृषि एवं डेयरी विकास केंद्र की स्थापना की जाएगी मोतिहारी में। राज्य में देखिए एक बहुत बड़ा जो है आपका मतलब व्यवस्था चलाई जा रही है, योजना चलाई जा रही है, जिसमें पंद्रह से पैंतीस वर्ष के आयु वर्ग की महिलाओं को चालीस लाख निरक्षर महिलाओं को साक्षर बनाने की योजना शुरू की गई है, जिसका योजना का क्या नाम है? आप लोग देखते ही होगा कि आपके विद्यालयों में भी कैंप लगा करके उसकी एग्जाम ली जाती है, जिसका नाम है मुख्यमंत्री आंचल योजना। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न हमारा क्या कहते हैं, देखिए बिहार में नारी शक्ति योजना, नारी शक्ति योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई है? क्योंकि नारी शक्ति, देखिए नारी शक्ति इसलिए ये आपको दो हज़ार आठ नौ की है, लेकिन इसको इसलिए हम बता रहे हैं कि महिलाएं के संदर्भ में जो माननीय मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम होता है वो पूरी तरीके से अव्वल दर्जे पर हमेशा रहता है। महिलाओं को आगे बढ़ाने का इन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त ज़बरदस्त ये कार्यक्रम इन्होंने किया है। जैसे देखिए कि लड़कियों को साइकिल देना, पोशाक देना, या बहुत तरह के उत्थान के कार्य अभी महिलाओं को जीविका के नाम से जोड़ करके और उनको देखिए कितने मतलब पूरी तरीके से पावर दी गई है। ये सब चीज़ें हैं तो कहीं ना कहीं हमेशा महिलाओं को उत्थान के लिए ये कार्य करते ही रहते हैं। तो ये इसलिए इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, ये नहीं कि अब दो हज़ार आठ नौ का है तो बिल्कुल इसको नज़रअंदाज नहीं करना। देखिए स्मॉल इज़ ब्यूटीफुल किसकी सुप्रसिद्ध कृति है? स्मॉल इज़ ब्यूटीफुल आपको सुमेश्वर की कृति है। किसकी है? सुमेश्वर को ध्यान रखिएगा। भारतीय, भारत में सांख्यिकी जो आंदोलन है उसके जनक किसको कहा जाता है? तो पीसी महालनोबिस को कहा जाता है। पीसी महालनोबिस मतलब हुआ प्रकाश चंद्र महालनोबिस, इन्हीं के द्वारा जो सांख्यिकी आंदोलन है उसकी शुरुआत की गई थी, उनके, उन्हीं के द्वारा उनका मतलब अहम योगदान है। बिहार में अगर बात करें प्रथम बार राष्ट्रपति शासन कितना मतलब किस अवधि में के लिए लगाया गया था? तो देख लीजिए उन्नीस सौ अड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक चला था, जिसमें जून उन्नीस सौ अड़सठ से लेकर के फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच चला था। बिहार में अगर कुल मिलाकर के बात करें तो अब तक सात बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है। कितने बार? सात बार। अगले प्रश्न की ओर देखेंगे। देखिए, गरीबी हटाओ का नारा पहली बार किस पंचवर्षीय में दिया गया था? तो पहले ये पंचवर्षीय की अगर बात कर लें तो पांचवी पंचवर्षीय में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। आप लोग हमें बताइएगा कि प्रथम पंचवर्षीय में किस चीज़ों को प्राथमिकता दी गई थी, प्रथम पंचवर्षीय में किन चीज़ों को प्राथमिकता दी गई थी, आप लोग कमेंट में जरूर हमें जवाब दीजिएगा। ऐसी बेरोजगारी जिसमें लोग रोजगार में लगे हुए तो दिखते हैं परंतु उनकी सीमांत उपयोगिता जो है शून्य होती है, क्या कहलाती है? देखिए, प्रच्छन्न बेरोजगारी कहलाती है। क्या कहलाती है? प्रच्छन्न बेरोजगारी कहलाती है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ेंगे। ग्रामीण साख व्यवस्था जो है कि शीर्ष संस्था कौन सी है? ग्रामीण साख व्यवस्था की शीर्ष संस्था कौन सी है? तो ये नाबार्ड है। क्या है? नाबार्ड। ध्यान रखिएगा, नाबार्ड है जो ग्रामीण साख व्यवस्था की पूरी तरीके से शीर्ष संस्था कही जाती है। यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में नालंदा महाविहार को किस वर्ग के तहत सम्मिलित किया गया है? देखिए, नालंदा महाविहार जो है उसको पूरी तरीके से सांस्कृतिक वर्ग के रूप में इसको जो है क्या किया गया है, शामिल किया गया है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। देखिए, आधुनिक काल के सर्वप्रथम नालंदा, आधुनिक काल के सर, काल में सर्वप्रथम नालंदा स्थित जो है खोज किसने की थी? तो फ्रांसीसी जो थे उसका नाम था बुकानन हैमिल्टन। बुकानन हैमिल्टन ने 1811-12 में खोज की थी नालंदा के स्थलों की। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। देखिए, महाबोधि मंदिर परिसर बोध गया का जो सांस्कृतिक वर्ग में यूनेस्को की विश्वविख्यात सूची में कब शामिल की गई थी? तो 2002 में। 2002 में। अभी अभी जस्ट आपने पढ़ा ऊपर, क्या पढ़ा कि यूनेस्को की विरासत सूची में नालंदा महाविहार को किस वर्ग में लिया गया था? तो ये सांस्कृतिक वर्ग में लिया गया है। और कब लिया गया है? तो 2002 में लिया गया है। दोनों बातों को ध्यान रखिएगा। देश में यदि बात कर ले प्रति व्यक्ति न्यूनतम आय वाला राज्य कौन सा है? तो बिहार है। सबसे कम जो है कमाने वाला राज्य बिहार है। स्मार्ट सिटी की अगर बात कर लें, मिशन स्मार्ट सिटी के क्रियान्वयन के लिए बिहार में सर्वप्रथम कौन सा शहर चुना गया था? भागलपुर। स्मार्ट सिटी के रूप में किसको चयन, किसका चयन किया गया था? भागलपुर, ध्यान रखिएगा। पर्यावरण सुरक्षा एक्ट, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट जो है ईपीए कब लागू किया गया था? तो पर्यावरण सुरक्षा की, चूंकि पर्यावरण भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाता है तो वहाँ से भी प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा पर्यावरण सुरक्षा एक्ट 1986 में लागू किया गया था ईपीए। ठीक है, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। देखिए, स्मार्ट गंगा सिटी योजना के अंतर्गत बिहार का कौन सा शहर सम्मिलित हुआ था? स्मार्ट गंगा सिटी के रूप में आपको सबसे पहले शुरुआत की गई थी पटना का। ठीक है, इसका तो पटना का सबसे पहले पटना का जो है सो इसको पटना को सम्मिलित किया गया था। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। भारत में किस तरह की अर्थव्यवस्था है? भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था है। कैसी? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था है। देखिए, बंद अर्थव्यवस्था कौन सी अर्थव्यवस्था होती है जिसमें न तो निर्यात होता है न ही आयात होता है, उसको कहते हैं क्लोज्ड इकोनॉमी। ठीक है, बंद अर्थव्यवस्था का मतलब हो जाता है पूरी तरीके से जिसमें न तो आयात होता हो और न ही निर्यात।
लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, चालीस नंबर क्वेश्चन जो है, चालीस क्वेश्चन का ही बना था। Thanks, देखिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को देखने के लिए। मानव विकास सूचकांक किस अर्थशास्त्री की देन है? मानव विकास सूचकांक की अगर बात करें तो ये महबूब उल हक की देन है, ठीक है, महबूब उल हक की देन है मानव विकास सूचकांक। तो चलिए लगातार फोन आ रहा था इसलिए जो है सो बीच में रुकना पड़ा हमको। चलिए वीडियो वीडियो देखने बहुत बहुत धन्यवाद साथियों आप लोगों को। आप लोग वीडियो को देख रहे हैं तो आप लोग थोड़ा सा शेयर जरूर कर दिया कीजिए और साथ ही साथ हमारे जो हमारी जो व्यवस्थाएँ हैं आपको प्रधान शिक्षक बनाने का जो हमने लक्ष्य रखा है उसमें आप लोग सहयोग करें, आप लोग शामिल होकर के और आप भी अपना स्थान सुरक्षित करें। चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।